हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग एक झारखंड के एक और ज़िला जामताड़ा के विषय में अध्ययन करने जा रहे हैं। तो ये जामताड़ा, जामताड़ा को अनेकों उपनाम से जाने जाते हैं, जैसे सांपों का शहर। सांपों का शहर हो सकता है प्राचीन समय में वहाँ पे सांप रहा करते होंगे। तो क्या होता है, जामताड़ा जो दो शब्दों से मिल करके बना है, जाम प्लस ताड़ा ना। तो संथाली भाषा में जाम का अर्थ होता है सांप और ताड़ा का अर्थ होता है शहर। तो इस कारण इसको सांपों का शहर भी कहा जाता है। अब दूसरा है fishing capital of India, fishing capital of India. तो यहाँ पे साइबर क्राइम, साइबर क्राइम के लिए ये पूरे भारत में एक विशिष्ट स्थान रखता है, जिसके कारण इसको फिशिंग कैपिटल ऑफ इंडिया कहा जाता है। दो नाम हो गया। और वहाँ पे जय माँ तारा का मंदिर भी हुआ करता था, जय माँ तारा का मंदिर। तो अंग्रेज इसे बोल नहीं पाते थे और उसे जामताड़ा जामताड़ा कहा करते थे। तो ये तीन बातें हुई। तो इसे सांपों का शहर भी कहते हैं और फिशिंग कैपिटल ऑफ इंडिया, जय माँ तारा का मंदिर होने के कारण इसे जामताड़ा कहते हैं। इतना हो गया। अब इसका गठन के विषय में हम लोग जानते हैं कि इसका गठन कब हुआ, 26 अप्रैल 2001। 2001 ये एक ऐसा वर्ष है जिसमें झारखंड के चार जिलों का गठन हुआ है। उसमें सरायकेला खरसावां एक था और एक जामताड़ा तो है ही, सिमडेगा, सिमडेगा भी है, याद रखना है, सिमडेगा हो गया, लातेहार हो गया और यही जामताड़ा हो गया, चार हो गया, सरायकेला खरसावां जामताड़ा लातेहार सिमडेगा, चार हो गया। अब इसमें कुछ इतिहास की ओर हम लोग आते हैं। तो यहाँ पे सबसे बड़ा चीज़ है 1824, याद रखना है, इतिहास को बारे में जानते हैं हम लोग। दामी ने को कोहिस्तान जिसके कहते हैं ना, तो दामिन एक को की कल्पना तो अंग्रेज बहुत पहले से ही कर चुके थे ना। जब आपका पहाड़िया विद्रोह हुआ था 1772 से 1782 ना, ये वो पीरियड है जब झारखंड में कौन सी विद्रोह हुए थे, पहाड़िया विद्रोह हुआ था। और पहाड़ी विद्रोह चार चरणों में हुआ था और अंतिम चरणों में इसका नेतृत्व कौन करती है, महेशपुर की रानी, रानी सर्वेश्वरी, क्योंकि उनका जमीन को अंग्रेज दामिन एक कोह में शामिल करना चाहते हैं, जिस कारण अंग्रेजों को, अंग्रेजों से वे लड़ाई छेड़ देती है, क्योंकि उसका ज़मीन दामिने कोह में जा रहा था और उस पर गवर्नमेंट का अधिकार हो जा रहा था ना, तो उसकी उसका बिगुल तो पहले से ही बज बज गया था। लेकिन जो पहाड़िया विद्रोह हुआ जिसके कारण अंग्रेज उस समय दामिन एक कोह की स्थापना नहीं करते हैं। तो दामिन एक कोह है क्या, उसके अनुसार वहाँ की ज़मीन को मतलब गवर्नमेंट का हो जाएगा ना। तो दामिन एक कोह के अंतर्गत में कौन कौन से जिले आते हैं, तो सबसे पहले भागलपुर। भागलपुर के अंतर्गत हम लोग का झारखंड का साहेबगंज, पाकुड़, कुछ गोड्डा का भी कुछ भाग आता था। राजमहल की पहाड़ी को देखिए, उस उधर हो गया, और उस तरफ बिहार का भागलपुर, इस क्षेत्र के अंतर्गत में दामिने कोह आया करता था ना। तो उस समय क्या होता है फिर अठारह सौ पचपन, अठारह सौ पचपन में संता संथाल विद्रोह होता है। संथाल विद्रोह होने का परिणाम क्या होता है, संथाल परगना बनता है। संथाल परगना इस क्षेत्र को कहा जाता है और उसका हेडक्वार्टर किसको किया जाता है, दुमका। इतना हो गया, दुमका हो गया। अब उन्नीस सौ तिरासी में आते हैं, 1983 में संथाल परगना को चार जिला में बांट दिया जाता है। उसमें कौन कौन है, देवघर, गोड्डा, दुमका, देवघर, गोड्डा, दुमका और साहेबगंज। इतना हो गया। अब 1994 में साहेबगंज से कौन टूट जाता है, पाकुड़, 1994 में हो गया। अब फिर 26 अप्रैल 2001 को किससे टूट जाता है, दुमका से टूट करके कौन बनता है, जामताड़ा। तो अब हम इतना ही समझें कि यहाँ पे किससे टूट करके जामताड़ा बना है, दुमका जिले का विखंडन होने के बाद ही जामताड़ा बना है। यानी जामताड़ा किससे बना है, दुमका जिले के टूटने के बाद। इतना हो गया। अब परमंडल, ये संथाल परगना परमंडल में पड़ता है। संथाल परगना परमंडल के अंतर्गत में छह जिले आते हैं, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, देवघर और फिर जामताड़ा, ये सारे हैं। और इसमें सबसे बड़ा कौन है, देवघर है क्षेत्रफल की दृष्टि से ना, और जनसंख्या की दृष्टि से तो दुमका है ना। और कहा जाता है कि इसका कौन हेडक्वार्टर हो गया, दुमका हो गया। तो संथाल परगना के परमंडल के अंतर्गत आता है। और अनुमंडल जामताड़ा का सिर्फ एक ही है, वो है सिर्फ जामताड़ा। और यहाँ पे कोई भी लोकसभा क्षेत्र सीट नहीं है। ये किसके अंतर्गत आता है, दुमका लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अब प्रखंड यहाँ पर कितने हैं, छह है। उससे पहले जान जाइए विधानसभा। विधानसभा यहाँ पे दो है, जामताड़ा और नाला। इतना हो गया। अब यहाँ पर प्रखंड की बातें करते हैं। यहाँ पे जब 2001 में दुमका से टूट करके कौन बना? जामताड़ा। तो उस समय चार प्रखंड हुआ करता था, लेकिन वर्तमान में भी कितने प्रखंड हैं? छह। तो नारायणपुर, विद्यासागर, जामताड़ा, फतेहपुर, नाला और कुंडित, इतने ही प्रखंड है। तो उसमें हम लोग याद करने का कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग विद्यासागर को मान लीजिए लेते हैं, विद्यासागर। तो विद्या सागर, विद्यासागर हो गया। तो इसका पुराना नाम है करमटाण, करमटाण, करमटाण प्रखंड का नया नाम क्या है? विद्यासागर ना। ईश्वरचंद विद्यासागर एक थे, ईश्वरचंद विद्यासागर की कर्मभूमि रही है। ईश्वरचंद विद्यासागर की कर्मभूमि रही है। अपने जीवन के अंतिम 18 वर्ष वो यहीं पे बिताए हैं। और जो उनका आश्रम था उसको क्या बोलते हैं? नंदन कानन, नंदन कानन। तो याद रखना है, नंदन कानन में वो रहा करते थे ना। और जब उनका मृत्यु हो जाती है तो उनका बेटा नंदन वो जो आश्रम था उसको बेचना चाहता है, लेकिन वहाँ के लोग उसको जितना पैसा की ज़रूरत पड़ता है उसको चंदा करके उसको दे देते हैं। तो उन्हीं के सम्मान में जो करमटाण जो प्रखंड था पहले, अब वो विद्यासागर बन चुका है ना। इतना हो गया। अब नंदन कानन वहाँ पे एक उनके बालिका विद्यालय का भी स्थापना किए थे, बालिका विद्यालय की भी स्थापना किए थे, इसलिए उनके सम्मान में ये नाम रखा गया विद्यासागर। और रेलवे जो है, भारतीय रेलवे जो है, उनके सम्मान के लिए उस रेलवे स्टेशन का नाम भी विद्यासागर कर दिए। तो विद्यासागर जो प्रखंड है उसका इतना ही है ना। और, और कौन सा बच गया? अब हम लोग चलते हैं नारायणपुर। दूसरा ब्लॉक कौन है? नारायणपुर। नारायणपुर भी बहुत ही फेमस प्रखंड है ना। तो यहाँ पे कर्म दाहा का मेला लगता है। कर्मदाहा का मेला पूछा जाए कहाँ पे लगता है कर्मदाहा का मेला, तो यहीं पे लगता है ना। और ये कब लगता है कर्मदाहा का मेला? मकर संक्रांति के समय में। मकर मकर संक्रांति के समय में कौन सी नदी के पास? तो बराकर नदी। यही पूछा जाए कितने दिनों का, तो पंद्रह दिनों का ये मेला रहता है। कितने दिन का? पंद्रह दिन का। तो वहाँ पे एक शिव मंदिर है ना, तो उस मंदिर में लोग स्नान करते हैं और वहाँ पे पूजा करते हैं। बराकर नदी में स्नान करते हैं और उस नदी की पूजा करते हैं। दुखिया महादेव, बाबा दुखहरन भी कहा जाता है। कहा जाता है कि इस मंदिर का खोज कौन किए थे? कर्ण नामक एक महाप्रतापी राजा किए थे। तो उसको लोग कर्म कर्णदाहा कहा करते थे, लेकिन कालांतर में वो कर्मदाहा कहा जाने लगा। तब से इस जगह का मेला को कर्म दाहा हो जाता है ना। जन श्रुति के अनुसार ये ये मेला कब से लगता है? सत्रहवीं शताब्दी से ये मेला लगते आ रहा है ना। अब यहाँ पर एक और चीज़ है, यहाँ पे मैथन डैम है। यहाँ पर बराकर नदी आती है और इस जगह में कौन सा डैम बनाती है? मैथन डैम। कौन सा डैम? मैथन डैम, मैथन बांध जिसे वो बोलते हैं। मैथन बांध सबसे पहले कौन नदी में है? बराकर नदी में है। तो बराकर नदी हजारीबाग की तरफ से आती है, पद्मा से निकलती है। उसके बाद हजारीबाग हो गया, गिरिडीह हो गया, धनबाद हुआ, इस तरफ से आती है। सब सोचता है कि मैथन डैम कहाँ पे है, सब धनबाद धनबाद कहते हैं, लेकिन मैथन डैम जो है उसका जो बराकर नदी जो यहाँ पे बनता है मैथन डैम, उसका सीमा रेखा झा मतलब हमारा जामताड़ा से भी छूता है। ये जो धनबाद है कुमार डूबी प्रखंड को छूता है और झारखंड जामताड़ा के नारायणपुर प्रखंड को छूता है ना। तो और ये डैम में बिजली पैदा की जाती है ना। और जैसे ही वही आसपास बराकर नदी में, जहाँ पर बराकर नदी है तो वहाँ पे एक देवी का मंदिर है, कल्याणेश्वरी देवी, कल्याणेश्वरी देवी का भी मंदिर है, याद रखना है ना, मैथन डैम के पास बराकर नदी के तट पर। तो इसमें नारायणपुर में क्या क्या हुआ? एक मेला हुआ, उसका नाम है कर्म दाहा मेला। कब लगता है? मकर संक्रांति के दिन में, पंद्रह दिनों के लिए। और वहाँ पे बाबा दुखहरन है, दुखिया महादेव, याद रखना कि दुखिया महादेव मंदिर कहाँ पे है, तो आप कहिएगा कहाँ पे है?
यहीं पे है, कर्मदाहा जामताड़ा में है। पंद्रह दिनों का मेला है, बराकर नदी के तट पर लगता है। और कहा जाता है कि उस मंदिर की खोज कौन किए थे? एक महाप्रतापी राजा कर्ण ने किए थे ना। बाद में कर्णदाहा कहा जाने लगा, फिर बाद में और नाम बदल के कर्म दाहा हो गया ना। और यहाँ पे मैथन डैम है, नारायणपुर बाउंड्री को टच करते हुए सीमा रेखा बनाती है जामताड़ा और धनबाद के बीच में। और मैथन डैम है। और मैथन डैम जहाँ पर बराकर नदी है उस पास में एक मन देवी का मंदिर भी है, वो है कल्याणेश्वरी देवी ना। कल्याणेश्वरी देवी सब सिर्फ आप जाइएगा तो आप समझ जाइएगा कि वेस्ट बंगाल आ गई है, उस जगह पे है ना। नारायणपुर हो गया। अब तीसरा प्रखंड है नाला, नाला प्रखंड। झारखंड में दो ही जगह काजू का खेती के लिए फेमस है, एक नाला और एक चकुलिया, चकुलिया काजू और एक नाला का काजू, इतना याद रखना है ना। और यहाँ पे नाला का विधायक कौन है? विशेश्वर खान, विशेश्वर खान यहाँ के विधायक है, विश्वेश्वर खान। झारखंड का सबसे वृद्ध आदमी कहा जाए। झारखंड का प्रथम प्रोटोम स्पीकर कौन थे, यानी पहला मीटिंग कौन कराए थे, तो ये विशेश्वर खान है। इन्हें सर्वश्रेष्ठ झारखंड का उत्कृष्ट विधायक के रूप में सम्मानित किया गया। झारखंड का उत्कृष्ट विधायक के रूप में किसे सम्मानित किया गया, तो ये विशेश्वर खान। झारखंड का प्रथम प्रोटोम स्पीकर पूछा जाए तो ये विशेश्वर खान। ये कहाँ के विधायक है? नाला के विधायक है, इतना याद रखना है। अब और कौन सा ब्लॉक बच गया? अब हम लोग चलते हैं जामताड़ा, चौथा नंबर में जामताड़ा। जामताड़ा में एक, यहाँ पे जामताड़ा में तीन ही रेलवे स्टेशन है ना, एक विद्यासागर हो गया, दूसरा जामताड़ा भी है ना। तो यहाँ पे पर्वत विहार पार्क है, पर्वत विहार पार्क, इतना याद रखना है। पर्वत विहार पार्क पूछा जाए कहाँ पे है, तो यहीं पर रेलवे स्टेशन से पाँच किलोमीटर की ही दूरी पर है, रेलवे स्टेशन से पाँच किलोमीटर की ही दूरी पर है। अगर यहाँ पे आप जाइएगा तो यहाँ से सूर्योदय और सूर्यास्त का नज़ारा काफ़ी खूबसूरत दिखता है। तो यह है पर्वत विहार पार्क हो गया। अब एक और सबसे बड़ा डैम याद रखिए, लाधना डैम, लाधना डैम। तो क्या होता है, यहाँ पे मैथन डैम डैम है बराकर नदी के पास, तो वहाँ पे पानी बहुत ही स्टोरेज हो जाता है। अब उधर से दामोदर नदी भी आती है, तो जो बराकर नदी है और कुछ दूर पर जाके जामताड़ा, यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, एक डैम के रूप में वहाँ पर पानी जमा हो जाता है। इस जगह में मिहिजाम में है, मिहिजाम थाना के अंतर्गत है ये मिहिजाम थाना के पास है लादना डैम ना। अब यहाँ से लगता है जामताड़ा रेलवे स्टेशन से 12 किलोमीटर की उसकी दूरी है ना। और वहाँ पे ये लादना डैम का बहुत ही खूबसूरत दृश्य है, चारों तरफ पहाड़ियाँ हैं, नौका विहार है, पिकनिक स्पॉट्स है मान जाइए। अब बराकर नदी है, बराकर नदी ही वहाँ जाके डैम का निर्माण करता है, क्योंकि मैथन डैम का पानी का लोड बहुत ज़्यादा हो जाता है, फिर वहाँ जाके एक बहुत बड़ा क्षेत्र में उच्च पानी जमा हो जाता है, वही है लादना डैम ना, हो गया। और मिहिजाम का जब नाम आ गया तो एक चीज़ और याद रखिए, मिहिजाम एक ऐसा जगह है वहाँ पर झारखंड का प्रथम और सबसे पुराना, झारखंड का प्रथम और सबसे पुराना होम्योपैथिक कॉलेज है, होम्योपैथिक कॉलेज है ना, होम्यो होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज मिहिजाम, झारखंड का पहला medical college, homeopathic medical college पूछा जाए तो कौन है? यहीं पर मिहिजाम में है। मिहिजाम, मिहिजाम से याद रखना है, कहाँ पे है? जामताड़ा में है। मिहिजाम कहाँ पे है? जामताड़ा में। और झारखंड में छः ही होम्योपैथिक कॉलेज है और सारे होम्योपैथिक कॉलेज को डिग्री कौन देता है? बी एच एम एस, यहाँ से ही डिग्री मिलता है। अब और एक रह गया कुंडित, यहाँ कोयला खान के लिए फेमस है, जामताड़ा का कोयला खान। अजय नदी का बेसिन है, उसमें ये खान है। तभी हम लोग इतने ही पाए इसको उपनाम जामताड़ा का सांपों का सरफेसिंग कैपिटल ऑफ इंडिया, जय माता तारा मंदिर हुआ करता था। ये संथाल परमंडल में है, लोकसभा क्षेत्र एक ही है, विधानसभा क्षेत्र दो है ना, जामताड़ा और नाला। और लोकसभा में इसका कोई भी सीट नहीं है, ये दुमका के अंतर्गत आता है। यहाँ मैथन डैम है, आगे लादना डैम है। हम लोगों ने इतना पढ़ा और छः जो प्रखंड थे उसके विषय में हम लोगों ने पढ़ा, इतना हम लोग अभी तक पढ़े हैं। अब हम लोग कुछ नदियां यहाँ देख लेते हैं। तो यहाँ अजय नदी प्रमुख है, अजय नदी। अजय नदी के विषय में हम लोग यही जानते हैं कि ये मुंगेर से निकलती है, बिहार मुंगेर के पास से निकलती है। और ये देवघर देवीपुर प्रखंड है, वहाँ से प्रवेश करती है झारखंड में। और यहाँ पे देवघर के बाद जामताड़ा में कजरा से प्रवेश करती है, कजरा से आती है और इधर पहुंचती है और सिमजुरी एक जगह है, वहाँ से इसको छोड़ देती है और वो भगीरथ से मिल जाती है, वर्धमान चली जाती है, आगे वर्धमान है और भगीरथ नदी में मिल जाती है। तो अजय नदी के विषय में हम लोग इतना ही जानते हैं कि मुंगेर से निकलती है ना, और देवघर देवी प्रखंड से प्रवेश करते हुए यहाँ पर जामताड़ा में कहाँ से प्रवेश करती है, कजरा में प्रवेश करती है और आगे बढ़ते हुए सीमजूरी में छोड़ देती है जामताड़ा को, और वो वर्धमान चली जाती है और भगीरथ में मिल जाती है। इतना हम लोग जानते हैं। और अजय की सहायक नदी है पाथरो और जयंती, वो गिरिडीह तरफ से आती है, पाथरो और जयंती। इतना हो गया। अब दूसरा है बराकर नदी। बराकर नदी हजारीबाग से निकलती है, पदमा जहाँ पुलिस ट्रेनिंग कैंप है वही आसपास से निकलते हुए ये गिरिडीह होते हुए आती है। इसको जैन और बौद्ध धर्म में इसे काफ़ी मान्यता प्राप्त है, इसका नाम है। और ये मैथन डैम बनाती है, धनबाद और जामताड़ा का ये सीमा रेखा बनाते हुए आगे बढ़ती है, इसमें मैथन डैम है ना। इतना दो ही नदी के विषय में हम लोग जानते हैं, यहाँ पे है। हो गया। अब हम लोग अजय बराज, एक अजय बराज परियोजना है, उसके विषय में थोड़ा जान लीजिए। लेकिन ये नहीं है जामताड़ा में, ये कहाँ पे है, देवघर, देवघर और दुमका में है ये परियोजना ना, ठीक है। ये सारठ में सिकरिया गांव है एक देवघर में, वहीं पर ये परियोजना है। लेकिन उससे जो नहर निकली है वो नहर जो है केनाल 110 किलोमीटर का है, और जो केनाल है जामताड़ा कुंडित नाला होते हुए पार होती है और इन क्षेत्रों को सिंचित करती है। तो अजय बराज परियोजना में यही रख याद रखना है कि अजय बराज परियोजना तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन उससे जो नहरें निकली है उससे यहाँ पे सिंचाई होता है। इतना हम लोग को याद रखना है। अब और क्या बच गया, अब इसके चौहद्दी के विषय में हम लोग जान लेते हैं। तो इसके ऊपर में कौन है, उत्तर की ओर देवघर है, देवघर है, हो गया। अब इस तरफ में गिरिडीह है, गिरिडीह कुछ धनबाद भी नीचे है ना, यहाँ पे धनबाद भी है, और यहाँ पे दुमका जिससे ये अलग होके बनी है, और वेस्ट बंगाल भी है, दुमका हल्का सा मुड़ा हुआ है, और दक्षिण में भी वेस्ट बंगाल है, यानी उत्तर में देवघर, दक्षिण में पश्चिम बंगाल, और पूरब में दुमका और वेस्ट बंगाल, पश्चिम में गिरिडीह और धनबाद है। इसके चौहद्दी के विषय में हम लोगों ने देखा, इतना हो गया। अब हम लोग देखते हैं उद्योग। उद्योग में यहाँ ज़्यादा कोई उद्योग नहीं है, पत्थर उद्योग मायने रखता है यहाँ। पत्थर उद्योग झारखंड में कहाँ पर होता है तो बताना है कि पत्थर उद्योग यहाँ पे जामताड़ा में होता है। और कृषि में देखा ना है तो धान तो झारखंड के हर एक जगह होता है धान। इधर में मक्का और अरहर है ना। और चूंकि ये तो बंगाल से सटा हुआ है, तो यहाँ की संस्कृति में किसका प्रभाव है? बंगाल का प्रभाव है, इतना याद रखना हमें। अब यहाँ पे और क्या क्या बताएं हम, अब फ्रीडम फाइटर कुछ देख लीजिए। फ्रीडम फाइटर तो सत्य काली बाबू का नाम आता है। इन जामताड़ा जिले में इन्होंने बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लिया था फ्रीडम में, तो चाहे वो अथी हो, बहुत सारे आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन देख लीजिएगा, सविनय आंदोलन हो गया, असहयोग आंदोलन, सब में इन्होंने बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया है। और एक नाम नरसिंह राय, नरसिंह राय ना, खून और आंसू, खून और आंसू इश्तिहार देते थे पेपर में ना, इतना याद रखिएगा। फ्रीडम फाइटर में सत्य काली बाबू और नरसिंह राय, इतना हो गया। और क्या बच गया, अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं और कुछ कुछ चिरूडी कांड, चिरूडी कांड जो 1975 में हुआ था, यहाँ पर उनके अभियुक्त शिबू सोरेन थे ना। अब और क्या, अब चिरूडी कांड अब हो गया रमना। और एक चीज देख लेते हैं, झिलुआ गांव, झिलुआ गांव, झिलुआ गांव ना, अब वहाँ पर झिलुआ गांव, जामताड़ा में झिलुआ गांव इंडियन रिजर्व बटालियन का ट्रेनिंग सेंटर है यहाँ पे ना। इंडियन रिजर्व बटालियन का ट्रेनिंग सेंटर यहीं पे है ना। और धसनिया पहाड़, धसनिया पहाड़ ये याद रखिएगा, धसनिया पहाड़ कहाँ है? तो जामताड़ा में है। यहाँ पे 1766 ईस्वी में रमना आहाड़ी ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था। अंग्रेजों के खिलाफ रमना आहाड़ी खिलाफ विद्रोह किए थे ना, ठीक है। और कुष्ठ रोगियों की संख्या झारखंड में जामताड़ा में सबसे ज़्यादा है। कुष्ठ रोगी अगर पूछा जाए झारखंड में सबसे ज़्यादा संख्या में कहाँ पे है, तो जामताड़ा में। कुष्ठ रोगी एक प्रकार का स्किन प्रॉब्लम्स होता है जिसमें दाग होते हैं लालिमा लिए हुए, और वे दो प्रकार का होता है, पीबी और एमबी ना, तो याद रखना है इतना। अब और क्या चीज़ बताना है, छठा, प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना को सुचारू रूप से चलाने वाला यही एक जिला है। तो उद्योग में पत्थर उद्योग हुआ, ये सब देखे। फ्रीडम फाइटर में सत्यकाली बाबू के विषय में हम लोग देखना, चिरूडीह है कांड के विषय में झिलुआ गांव इंडियन रिसर्च ट्रेनिंग सेंटर जो बटालियन का था, वहाँ धसनिया पहाड़ में रमना आहाड़ी के विषय में हम लोगों ने देखा ना। अब एक और गांव है उपखंदा गांव, उपखंदा गांव सिद्धो और कान्हो थाना। तो कान्हो जो है उपखंदा गांव में ही गिरफ्तार हुआ था, उपखंदा गांव में ही वो गिरफ्तार हुआ था ना। और यहाँ पे तीन रेलवे स्टेशन है, रेलवे स्टेशन कितने हैं? तीन। आपका जामताड़ा है, विद्यासागर है और चित्तरंजन है। चित्तरंजन जाने से तो पता चलता है कि बंगाल और झारखंड सट गया है, उस तरह का आता है ना। और सबसे कम वन क्षेत्र पूछा जाए क्षेत्रफल की दृष्टि से कहाँ पे है, तो यहीं पे है जामताड़ा में। और सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र कौन जिला में है, तो पश्चिमी सिंहभूम में। और परसेंटेज की दृष्टि से देखा जाए तो वो है लातेहार में ना। तो इस प्रकार आज हम लोग जामताड़ा जिले के सभी तथ्यों को बहुत ही गहराई से अध्ययन किया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।